हम योग दर्शन के दूसरे पाद के पंद्रहवें सूत्र का भाष्य पढ़ रहे हैं। और पंद्रहवें सूत्र के भाष्य के अनुसार एक विवेकी, एक बुद्धिमान व्यक्ति इस संसार के हर भोग में दुख देखता है, हर सुख में दुख देखता है। वो सुख को दुख के रूप में अनुभव नहीं करता, लेकिन उस सुख के परिणाम के रूप में, ताप के रूप में, संस्कार के रूप में और गुणवृत्तियों के विरोध के रूप में दुख लगातार देखता है। भोगों का परिणाम किस प्रकार दुख देता है, यह हमने कल की कक्षा में देखा कि जब भी हम किसी भोग को भोगते हैं, उस समय उसके प्रति रुचि बढ़ रही होती है, संस्कार आ रहे होते हैं और वो फिर से हमें उसी भोग को भोगने के लिए प्रेरित करते हैं और उस भोग को दोबारा भोगने के लिए हमें फिर से शरीर में आना होता है। यही परिणाम दुख है। आगे प्रश्न उठाया अगले अनुच्छेद में, अथ का ताप दुखता। ताप दुख क्या है? परिणाम दुख समझ लिया हमने, लेकिन सूत्र में अगला दुख है ताप दुख। तो का ताप दुख था, ये ताप से होने वाली दुख क्या है? तो कहते हैं समझाते हुए, सर्वस्य द्वेषानुविद्ध चेतना चेतन साधनाधीन तापानुभव। कह रहे हैं सर्वस्य सभी को होता है, द्वेषानि द्वेषानुविद्ध चेतन अचेतन साधनाधीन तापानुभव। ये ऊपर वाले पंक्ति में भी हमने देखा था, जब इसका भाष्य का प्रारंभ ही हुआ था इस सूत्र पर। जब इस सूत्र का भाष्य प्रारंभ हुआ था तो सबसे पहली पंक्ति यही थी, सर्वस्यायम रागानुविद्ध चेतना चेतना साधना साधनाधीन सुखानुभव। चेतन और अचेतन साधनों के अधीन सुख का अनुभव होता है जो राग के कारण होता है। लेकिन ये कह रहे हैं अब एक नए प्रकार का देखिए क्या दुख होता है, द्वेषानुविद्ध, द्वेष के कारण चेतन साधनों से या अचेतन साधनों से हमें ताप का अनुभव होता है। यानी वो ताप का अनुभव कैसा होता है? द्वेषानुविद्ध, द्वेष से जुड़ा हुआ, जो हमें नहीं चाहिए, ऐसे साधन जो मुझे नहीं चाहिए, ऐसे साधन जो चेतन है, मेरे घर परिवार के लोग, मेरे मित्र चेतन हैं, मुझे नहीं चाहिए, फिर भी मेरे जीवन में है, ताप का अनुभव होगा, दुख का अनुभव होगा। क्यों? क्योंकि मुझे उन चेतन और अचेतन साधनों से द्वेष है। द्वेष है अर्थात वो मेरे प्रतिकूल हैं।
पीछे कहा भी गया था, राग और द्वेष की परिभाषा क्या है? तो वहाँ पर बताया गया था, प्रतिकूल वेदनीयम दुखम, अनुकूल वेदनीयम सुखम। भाई राग से हमें सुख मिलता है, द्वेष से हमें दुख मिलता है, लेकिन इसके पीछे का कारण क्या है? अनुकूलता और प्रतिकूलता और कुछ भी नहीं है। केवल अनुकूलता और केवल प्रतिकूलता। तो कह रहे हैं, अगर कोई अचेतन, कोई जड़ वस्तु मेरे प्रतिकूल है, उससे दुख मिलेगा, ताप मिलेगा, कष्ट होगा, और कोई व्यक्ति मेरे लिए प्रतिकूल है, चेतन है, उससे भी मुझे ताप मिलेगा। और ये सबों को होता है। कह रहे हैं, हर व्यक्ति को होता है, चाहे वो विवेकी ही क्यों ना हो, विवेकी व्यक्ति को भी ये दुख होता ही होता है, ये ताप सहना पड़ता है, जब तक शरीर है ये सहना पड़ेगा। लेकिन ये तत्रास्ति द्वेषज कर्माशय, उससे द्वेष से उत्पन्न होने वाला कर्माशय ही कारण है। यानी ये जो ताप का अनुभव हो रहा है हमें, दरअसल इसमें कर्माशय हमारा कारण है। हमने कर्म कर रखे हैं पुराने, और उन कर्मों से जो कि हमारा पूर्व जन्म का या पिछले समय का किए हुए कर्मों का भंडार है, वो द्वेष से उत्पन्न हुआ है। वो द्वेष के कारण उत्पन्न हुआ कर्माशय है जो ये फल दे रहा है, और ये फल हमें पुनः उसी ताप की ओर धकेल रहे हैं जो ताप मुझे हो ही द्वेष के कारण रहा है। यानी प्राचीन काल में जब कर्म किए गए थे वो भी द्वेष से, और इस समय जो मैं दुख भोग रहा हूं उसका कारण भी द्वेष है। द्वेष मतलब प्रतिकूल है, कोई चीज मेरे प्रतिकूल है, मुझे नहीं चाहिए, द्वेष है मुझे उससे, फिर भी मिल रहे हैं। इसलिए कह रहे हैं सुख साधनानि च प्रार्थयमानः। और ऐसी अवस्था में जब व्यक्ति को अपने पूर्व कर्माशयों के कारण द्वेष से जुड़ा हुआ दुख मिल रहा होता है, तब वो व्यक्ति सुख साधनानि प्रार्थयमानः, वो सुख के साधनों की प्रार्थना कर रहा होता है। सुख मिल जाए, मुझे ऐसे व्यक्ति मिले जिनसे मुझे सुख हो, मुझे ऐसे वस्तुएँ मिले जिनसे मुझे सुख हो। सुख के साधन, चाहे वो चेतन हो चाहे अचेतन हो, उनकी प्रार्थना करता है व्यक्ति उस समय। द्वेष के समय, दुख के समय यही व्यक्ति प्रार्थना करता है। जिस समय वो ताप का अनुभव कर रहा होता है, कष्ट का अनुभव कर रहा होता है, वो चाहता है कि ऐसे लोग मेरे साथ जुड़े जो मेरे अनुकूल हों, ऐसी वस्तुएँ मेरे पास हों जो मेरे अनुकूल हों, प्रार्थना करता है। और वो प्रार्थना करता हुआ कायेन वाचा मनसा च परिस्पंदते, शरीर से, मन से और वाणी से परिस्पंदते, जो कुछ हो सकता है वो करता है। परिस्पंद परिस्पंदते का अर्थ होता है प्रतिक्रिया देता है, कार्य करता है, शरीर से कार्य करता है, मन से कार्य करता है, वाणी से कार्य करता है। करता ज़रूर है, वो अपना पूरा का पूरा बल लगा देता है इस बात में कि वो दुख हटे। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर और समझने वाली है, बड़ी प्यारी सी वस्तु है। ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने सत्यार्थ प्रकाश में प्रार्थना शब्द का अर्थ किया है कर्म। वो कहते हैं कि प्रार्थना और कुछ भी नहीं है, हमारा कर्म ही हमारी प्रार्थना है। लोग सोचते हैं कि केवल और केवल मांग लेना प्रार्थना है, सुबह से शाम तक अपनी मांगों की सूची गिनाए जाना भगवान के सामने, ये दे दो, ये दे दो, ये दे दो, यही प्रार्थना है। लेकिन ऋषि दयानंद कहते हैं नहीं, ये प्रार्थना नहीं है, प्रार्थना है हमारा कर्म। हम पूरा कर्म करने के बाद में अगर कुछ कहें कि भाई ये दे दो तो हम प्रार्थना कही जाएगी, हमने तो अपना कार्य किया ही नहीं, हमारा कार्य ही तो हमारी प्रार्थना है। ये बात आपको योग दर्शन की इस पंक्ति से समझ में आ जाएगी, क्योंकि ऋषि ने जो कुछ जहाँ लिखा है वो शास्त्रों में कहीं ना कहीं है। व्यास जी कहते हैं सुख साधनानि प्रार्थयमानः, सुख के साधनों की प्रार्थना करता हुआ। और वो प्रार्थना कैसे कर रहा है वो तो कह रहे हैं कायेन वाचा मनसा परिस्पंदते, शरीर से चेष्टा करता है, कर्म करता है, वाचा वाणी से चेष्टा करता है, मनसा मन से भी चेष्टा करता है। वो वाणी से चेष्टा करता है, मन से चेष्टा करता है, शरीर से चेष्टा करता है और इस रूप में प्रार्थना कर रहा होता है। यानी अपने दुखों को दूर करने में शरीर से जो बन पड़ता है वो करता है। ऐसे केवल जिसको कहते हैं ना खाया खाली बैठे हो ख्याली पुलाव पुलाव पकाना, नहीं, वो नहीं करता। वो केवल और केवल बोलता नहीं है, बल्कि काये न अपने पूरे शरीर से जुट जाता है उसमें, उस दुख को दूर करने में। कह रहे हैं मनसा, मन से भी जुटता है, ऐसा नहीं है केवल बोल रहा है, मन से कर रहा है, भीतर से, मन से भी अगर कुछ हो सकता है तो वो कर रहा है, बस दुख दूर हो। और ततः परम अनुगृह्णाति उपहंति कर्माशय, उप, उपहंति च इति। और ततः उससे, उससे मतलब अपने शरीर से उसने चेष्टा की, अपनी वाणी से चेष्टा की, अपने मन से चेष्टा की, और इन तीनों तरह के जब कर्म मिलते हैं तो उससे ततः परम अनुगृह्णाति या उपहंति, दो ही तो कारण होते हैं, दो ही तो परिणाम निकल के आते हैं।
वो दो परिणाम बिल्कुल साधारण से परिणाम है। क्या? या तो फिर उससे वो दूसरे पर कोई उपकार कर रहा होता है, तथा परम अनुगृह्णाति, परम माने दूसरे को। भाई शरीर से चेष्टा करेगा, वाणी से चेष्टा करेगा, मन से चेष्टा करेगा अपने दुख दूर करने के लिए, और उस चेष्टा के चक्कर में या तो किसी दूसरे को सुख पहुँचा देगा वो, अनुगृह्णाति परम, परम माने दूसरे को अनुगृह्णाति, उस पर अनुग्रह कर देगा। या कह रहे हैं अनुगृह्णाति से विपरीत भी एक काम होता है, उपहंति च, या फिर दूसरे को कष्ट पहुंचाएगा। दोनों में से एक ना एक काम तो होगा, क्योंकि वो अपने दुख दूर करना चाहता है। दूर दुख दूर करने के चक्कर में दोनों में से एक काम जरूर हो जाएगा, या तो दूसरे का भला हो जाएगा या दूसरे का बुरा हो जाएगा। भाई मुझे साधनों की कमी है, मुझे भूख लगी है, मुझे रोटी चाहिए, अब या तो उसके चक्कर में मैं रोटी बनाऊँगा और उस रोटी बनाने में दूसरे के लिए भी रोटी बना जाऊँगा, क्योंकि मुझे अपने लिए खाना बनाना है, भूख लगी है मुझे, शरीर से चेष्टा करूँगा उसे दूर करने के लिए, तो या तो उसके लिए मैं खेती करूँगा, भोजन बनाऊँगा, कुछ भी करूँगा। हो सकता है मैं दूसरे के लिए भी कुछ कर जाऊँ। अच्छा, अब मैंने भोजन बनाया तो अपने लिए भी बनाया, हो सकता है जो बची हुई रोटी है मैं जानवरों को डालूं। रसोई में जब भोजन बनाया तो इधर उधर कुछ अन्न के कण गिर गए, चींटियाँ भी ले गई, मेरे मित्र का भी भोजन मैं बना गया हूँ साथ में, तो या तो अनुगृह्णाति, मैं दूसरे का भला कर जाऊँगा इसके लिए, या फिर कह रहे हैं कि उपहंति, मैं दूसरे को कष्ट भी दे सकता हूँ, मैं दूसरे का बुरा भी कर सकता हूँ। हो सकता है अपने भोजन के चक्कर में मैं दूसरे को इतना तंग कर दूँ, भोजन बनाओ, दूसरे की नींद खराब करूँ रात की, एक रोटी की छोटी सी भूख थी, ज्यादा नहीं थी, दूसरे को उठाया, उठो, उसने कहा थोड़ी देर हो रही है, नहीं, डांटा उसको, क्रोधित हो गए, पीट भी दिया। हम कुछ भी कर सकते हैं, दूसरे का भला बुरा दोनों कर सकते हैं अपने दुख दूर करने के लिए। इसलिए कह रहे हैं इति पर अनुग्रह पीड़ाभ्याम धर्मा धर्मो उपचिनोति। और ऐसे में जब वो किसी दूसरे को या तो सुख दे देता है इस चक्कर में या दुख दे देता है, तो दूसरे पर अनुग्रह या पीड़ा, पर अनुग्रह पीड़ाभ्याम, दूसरे पर किए गए अनुग्रह यानी कि भला और दूसरे के लिए किए गए पीड़ा यानी कि बुरा, दूसरे को लाभ पहुंचाना है, दूसरे को पीड़ा देना, इन दोनों से, इन दोनों के द्वारा पर अनुग्रह पीड़ाभ्याम, अनुग्रह और पीड़ा के द्वारा जो दूसरों पर की गई हैं अपने दुख को बचाने के चक्कर में, उससे हम धर्म और अधर्म उपचिनोति चुन लेते हैं। या तो हम पाप के भागी हो जाते हैं या पुण्य के भागी हो जाते हैं। ये पाप और पुण्य क्यों कर रहे हैं हम? इसीलिए तो, क्योंकि मुझे मेरे दुखों को दूर करना है और उसके चक्कर में मैं कुछ ना कुछ क्रिया करता हूँ, वो क्रिया किसी को लाभ पहुँचा देती है या किसी को हानि पहुँचा देती है, बन गए मेरे धर्म और अधर्म, हो गया मेरा तो पुण्य और अपुण्य।
कह रहे हैं सकर्माशय लोभात मोहात भवती ऐसा ताप दुखता इति उच्यते। और वह जो कर्माशय मैंने मैंने दो इकट्ठा किया, अपने दुख को दूर करने के चक्कर में जो कर्माशय इकट्ठा कर गया मैं, मैंने जो कर्म कर लिए कुछ, वो मेरे कर्मों का संचय हो गया है। वो लोभ से, मोह से होता है। लोभ से कि या तो मैं सोच ही नहीं पाता हूँ कि मुझे क्या करना है, उचित और अनुचित नहीं सोच पा रहा हूँ, मोह हो गया है मुझे, मूढ़ता की स्थिति आ गई है मुझे, मेरी बुद्धि ने काम करना बंद कर दिया, बस अभी ये लग रहा है कि भोजन की भूख है, भोजन चाहिए, मुझे नहीं पता कैसे चाहिए, मूढ़ता है मन में, बुद्धि काम करना बंद कर चुकी है, अब भोजन मिलेगा तो ही बुद्धि काम करेगी। या तो उस मोह के कारण होगा ये, या फिर लोभात लोभ के कारण होगा। अरे मेरे पास मेरा घर नहीं है और मेरे घर की तो मुझे आवश्यकता है, क्योंकि बरसात में घर आवश्यक है, सर्दियों में घर आवश्यक है, गर्मियों में घर आवश्यक, घर की आवश्यकता है, दुख है जीवन का एक, दूर होगा जबकि घर बनेगा। उस घर बनाने के चक्कर में जब मैं बहुत अधिक लोभ से भर जाता हूं, क्योंकि घर के लिए छत ही तो चाहिए एक सर पर, पर नहीं, वो घर होना चाहिए पड़ोसी से ज्यादा अच्छा, पड़ोसी से ज्यादा अच्छा ना हो तो कम से कम पड़ोसी जैसा तो हो। लोभ तो आए मन में, आएगा ही आएगा, स्वाभाविक है। मैं प्रतिदिन कार्यालय जाता हूँ, ये धक्के खाते जाता हूँ बस से, बड़ा दुख है जीवन में, अपनी गाड़ी चाहिए, लेकिन अपनी गाड़ी चाहिए ये तो मौलिक आवश्यकता है, लेकिन इसके लिए एक लोभ भी तो मन में जागृत होता है ना, पड़ोसी से अच्छी गाड़ी होनी चाहिए, मेरे साथ में काम करने वाला जो मेरा कलीग है उससे अच्छी गाड़ी होनी चाहिए, उसके जैसी तो कम से कम हो। ये लोभ मुझसे अच्छा या बुरा दोनों कर्म करवा देता है। अच्छा कर्म क्या करवाता है कि मुझे और मेहनत करने के लिए प्रेरित करता है, फिर मैं और परिश्रम करता हूं, थोड़ा बहुत आलस्य जो मेरे जीवन में बचा है उसे दूर करता हूं अपने से। आलस्य नहीं चलेगा, गाड़ी लेनी है, अगर मुझे गाड़ी लेनी है तो मुझे इन तीन चार पांच छह महीनों में इतना अच्छा काम करना है, अपने व्यापार को और ऊँचा बढ़ाना है, लाभ अधिक से अधिक कमाना है, हो गया अच्छा कार्य। लेकिन उसके चक्कर में मुझे लगे कि अरे मुझे अपने कर्मचारियों की जो वेतन है उसमें से कटौती कर देनी है, कहीं ना कहीं बचा लेना है पैसा, किसी को देना था उसका अधिकार छीन लेना है, तब तो जाकर के पैसा इकट्ठा होगा। अतिरिक्त दबाव डालना है अपने कर्मचारियों पर, काम करो दो घंटे और अतिरिक्त दो, मुझे नहीं पता कहाँ से लाओगे, प्रोजेक्ट दे दिया और काम दे दिया, व्यक्ति परेशान हो गया काम करते करते, आपके कार्यालय में आधे घंटे आठ घंटे काम कर रहा है, घर में आके तीन घंटे और काम करना पड़ रहा है उसको, नहीं तो नौकरी जाएगी। या धर्म कर लेंगे या तो या धर्म कर लेंगे या अधर्म कर जाएँगे, लोभ के कारण, मोह के कारण। तो ये जो कर्माशय इकट्ठा हुआ लोभ और मोह के कारण, बस यही तो ताप दुखता है।
कि मुझे ताप मिल रहा है, कष्ट मिल रहा है, चलो कष्ट मिल रहा है इतना तो ठीक है, अरे झेल ही रहे हैं, झेल लेंगे, पुराने कर्मों का फल है सो तो मिलेगा ही, उससे तो बच नहीं सकते। लेकिन उस ताप में भी दुख देखा जा रहा है आगे, वो ताप मुझे और दुख के लिए तैयारी कर रहा है, तैयारी करवा रहा है, क्योंकि अभी तो दुख भोग रहे हैं, वो तो भोगना ही पड़ेगा, वो इतनी बड़ी बात नहीं है, वो बहुत छोटी बात है, झेल लेंगे किसी तरह से। लेकिन उसको झेलते झेलते अगले दुख की तैयारी और कर बैठ रहे हैं, क्योंकि उस आज के दुख से बचने का भी तो प्रयास है। ताप, ताप माने जिससे हम दूर भागना चाहते हैं। तो जब हमें कोई दुख मिलता है जीवन में, चाहे वो हमारे कर्मों के कारण मिले, चाहे कोई और हमें दुख दे, परिस्थितियों के कारण हो, कोई भी हो, अधिकतर दुख हमारे कर्मों के कारण मिलता है। तो जो दुख अधिकतर, जो दुख हमें हमारे कर्मों के कारण मिल रहा है वो हमारे लिए ताप है। ताप है तो उससे बचकर भागने का प्रयास करेंगे, बचकर भागने का प्रयास करेंगे तो किसी को कष्ट पहुंचा जाएंगे या किसी के लिए भला कर जाएंगे। कष्ट पहुंचा दिया पाप हो गया, भला कर दिया पुण्य हो गया। और वो जो दोनों पाप और पुण्य का कर्माशय है वो लोभ और मोह के कारण तैयार हो रहा है, हो गई ताप दुखता, कर गए और नए दुखों की तैयारी, ये है ताप दुख। अगला कहते हैं का पुनः संस्कार दुखता। अब ये संस्कार दुखता क्या है? क्योंकि ऊपर सूत्र में कहा था परिणाम ताप संस्कार, तीसरे प्रकार का दुख जो योगी अनुभव करता है, जो बुद्धिमान व्यक्ति विवेकी अनुभव करता है, वो है ताप। ताप के बाद संस्कार दुखता। तो उसको समझाते हुए कह रहे हैं सुखानुभवात सुख संस्कार आशय, दुखानुभवादपि दुख संस्कार आशय। सुख का अनुभव करेंगे तो सुख के संस्कारों का भंडार बनेगा, दुख अनुभव करेंगे तो दुख के संस्कारों का भंडार बनेगा। संस्कार बनेंगे ही बनेंगे। जब भी मैं सुख दुख भोगता हूं इसके संस्कार बनते ही बनते, नहीं रोक पाओगे, रोकना असंभव है। एक ही स्थिति है कि हम उसको रोक सकते हैं, जो कि है समाधि की स्थिति, जिसके लिए कहा गया है कि हम अपने संस्कारों को बंद करें, वृत्तियां रोकें, क्योंकि वृत्ति नहीं रुकेगी तो संस्कार बनेंगे, फिर संस्कार हमें और अधिक वृत्तियों के लिए प्रेरित करेंगे। वृत्ति मतलब मन जो सुख और दुख ढूंढता है वस्तुओं में, बस वही वृत्ति है। जो वो दुनिया को जानने का प्रयास करता है, बस वही वृत्ति है। दुनिया को जानने का प्रयास हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वैसे संस्कार हैं हमारे अंदर, और जो हमारे संस्कार हैं वो फिर से हमें प्रेरित करते हैं दुनिया में सुख ढूंढने के लिए। दुनिया में सुख ढूंढते हैं तो सुख भी मिलता है, दुख भी मिलता है, संस्कार बन जाते हैं। दुख से सुख से संस्कार बनते हैं, संस्कारों से दुख सुख, दुख सुख से संस्कार, संस्कार से दुख सुख, ये तो चक्र चल रहा है, ये तो रुक ही नहीं रहा, एक दूसरे को बढ़ा रहा है। वृत्तियां संस्कारों को बढ़ा रही हैं, संस्कार वृत्तियों को बढ़ा रहे हैं। तो कह रहे हैं जो हर सुख और दुख के अनुभव से संस्कार तैयार हो रहे हैं, ये संस्कारों का भंडार है एवं कर्मा, एवं कर्मभ्यो विपाके अनुभूयमाने सुखे दुखे व पुनः कर्माशय प्रचय। और इस तरह से जब हम कर्मों का फल भोगते हैं, कर्मों का हमारे विपाक होता है सुख या दुख के रूप में, भाई हमारे कर्म सुख या दुख के रूप में ही हमें फल देंगे, विपाक के रूप में आएँगे, पकेंगे ना हमारे कर्म फल, जिसको कहते हैं ना पाप का घड़ा भर गया है, पर पाप का घड़ा ही नहीं भरता, पुण्य का घड़ा भी भरता है, ऐसी बात नहीं है। पाप का घड़ा भरता है तो पाप के फल मिल जाते हैं, पुण्य का घड़ा भरता है तो पुण्य के फल मिल जाते हैं, दोनों पकेंगे एक दिन। और जब उन अपने पके हुए कर्मों को हम अनुभव करते हैं, भोगते हैं, तो सुख और दुख के रूप में भोगते हैं, और वो फिर से हमारा कर्माशय प्रचय तैयार होता है, सुख के रूप में, दुख के रूप में। तो दो तरह का हमारा भंडार होता है, आशय होता है। आशय माने भंडार, वो या तो कर्मों का होगा जो कि हमें सुख दुख के रूप में फल देगा, या जब हम सुख दुख भोग रहे होंगे तो संस्कारों का होगा। संस्कारों का भी तो एक भंडार होता है ना। तो कह रहे हैं जो संस्कारों का दुख है, ये संस्कारों का दुख दुख क्यों है? क्योंकि दरअसल ये संस्कार मुझे कर्म करने की तरफ धकेलते हैं, प्रेरित करते हैं, और कर्म यदि करूँगा तो उनका फल भोगना पड़ेगा, तो हो गई ना संस्कार दुखता। यानी संस्कार जो मेरे हैं वो मुझे किस तरह से दुख देंगे? वो इस तरह से दुख देंगे कि मुझे कर्म करने के लिए प्रेरित करेंगे, और कर्म का फल तो अनिवार्य है, हो गई संस्कार दुखता। योगी, एक विवेकी व्यक्ति को इसमें भी दुख दिखाई दे रहा है कि संस्कार बन रहे हैं, हाय कितना बड़ा दुख है। ये जो ऊपर के तीन प्रकार के दुख हैं, इनमें समस्या ये है, परिणाम, अच्छा मैं दुख, मैं मैं सुख भोग रहा हूं, दुख भोग रहा हूं, दुनिया का सुख ही ले लीजिए वैसे अधिकतर तो, हालाँकि दुख भी साथ में जुड़ेगा क्योंकि ऊपर सूत्र में सुख और दुख दोनों की बात कही गई है। तो सुख दुख भोग रहा हूं, हाय उसके परिणाम में भी दुख है रे। सुख दुख भोग रहा हूं, ताप में दुख है, ताप में दुख है, जिस दुख से मैं भागना चाह रहा हूं उसको भागने के चक्कर में पुण्य पुण्य इकट्ठा कर रहा हूं, किसी दूसरे को कष्ट पहुँचा दे रहा हूं। ताप दुखता के बाद संस्कार दुखता, हाय जो मैं सुख अनुभव कर रहा हूँ उससे मेरे संस्कार बन रहे हैं, संस्कार बन रहे हैं तो वो और कर्म करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, ये संस्कार दुखता है। आगे कह रहे हैं एवं इदम अनादि दुख स्रोतो विप्रसृतम। ये जो अनादि दुख का स्रोत है ये फैला हुआ है हमारे जीवन में, हमारे जीवन पर कब्जा किया हुआ है इसने। पता नहीं कब से चला आ रहा है, पता नहीं कब से मैं कर्म करते आ रहा हूँ, पता नहीं कब से उन कर्मों का फल भोगते आ रहा हूँ, पता नहीं कब से उन कर्मों का फल भोगते हुए संस्कार भी बन बनाते आ रहा हूँ अपने, और पता नहीं कब से अपने कर्मों का फल भोगते हुए संस्कार इकट्ठा करते हुए उन संस्कारों से फिर कर्म करते आ रहा हूँ।
तो कर्म कर्मों का फल, फलों से फिर संस्कार, संस्कार से फिर कर्म, फल, संस्कार, कर्म, फल, संस्कार, ये पता नहीं कब से चल रहा है। अनादि दुख स्रोत हो, यही दुख का स्रोत है। जैसे गंगा का आदि स्रोत कहते हैं, गंगोत्री है, वैसे ही हमारे कर्मों का आदि स्रोत बस ये संस्कार और संस्कारों से बने हुए कर्मों की वृत्ति है, का पता नहीं कब से चला रहा है। विप्रसृतम फैला हुआ है हमारे जीवन में। योगिनम एव प्रतिकूलात्मकात उद्वेजयति, लेकिन ये हर किसी को कष्ट नहीं पहुंचाता, हर कोई इसके प्रति इतना संवेदनशील नहीं होता। अधिकतर लोग तो अपना जीवन नींद में बिता रहे हैं, दुख आ रहा है लेकिन उस आते दुख में आँख बूंद करके बैठे हुए हैं। ठीक वैसे ही कबूतर की तरह जो मैंने उदाहरण पहले दिया था आपको, उस कबूतर की तरह आँख बंद करके पूरा संसार जी रहा है कि दुख सामने है, पता है मृत्यु गर्दन पकड़ने वाली है, बिल्ली के मुँह में मेरी गर्दन कब हो ये कोई कह नहीं सकता, अगले क्षण हो सकती है, लेकिन आँख बंद कर ली है और लग रहा है बिल्ली गई, लेकिन बिल्ली नहीं जाती, वो अभी भी सामने है, वो अभी भी मृत्यु के रूप में तैयार बैठी है। हमारी आँखें बंद होने से समस्याएँ नहीं भाग जाती। ऐसा नहीं है कि ये जो परिणाम ताप और संस्कार के दुख हैं ये सामान्य लोगों के जीवन में दुख नहीं लाते, लाते हैं, लेकिन सामान्य लोग उसको अनुभव नहीं कर रहे और उसकी तैयारी नहीं कर रहे उससे बचने की। इस सूत्र का उद्देश्य ये बिल्कुल भी नहीं है समझाना कि एक बुद्धिमान व्यक्ति हमेशा दुखी ही रहता है अपने जीवन में। कई बार लोग इसको लेकर के वास्तव में भी दुखी हो जाते हैं। कुछ ऐसे भी योग के क्षेत्र में लोग होते हैं कि जो दुखी ही रहते हैं, 24 घंटे दुखी, वो सुखी हैं ही नहीं, उनके, उनके चेहरे पर प्रफुल्लता ही नहीं है, उनके चेहरे पर प्रसन्नता की एक रेखा नहीं। जब देखो तनाव में, जब देखो चिंता में, स्वयं भी तनाव और चिंता में, परिवार को भी तनाव और चिंता में डाल करके रखते हैं। हाय मेरे पिछला जीवन कितना बुरा बीता, हाय मैंने कितने बुरे बुरे कर्म कर दिए, हाय मेरा अगला जीवन पता नहीं कैसे होगा, थोड़ा सा जीवन बचा है, इनमें क्या अच्छे कर्म कर पाऊँगा, फिर से बुरा जन्म मिल जाएगा, फिर से कर्म करेंगे, फिर से फल भोगेंगे, और इसी तनाव में 24 घंटे बिता देते हैं। ये सूत्र ऐसा नहीं कहना चाह रहा, इस सूत्र का उद्देश्य ये बिल्कुल भी नहीं है। इस सूत्र का उद्देश्य तो है सुखी रहिए, दूसरे को सुखी कीजिए, जीवन में आह्लाद प्रसन्नता लाइए, बस एक सावधानी बरतिए, आँखें खुली रखिए, आँख बंद मत कीजिएगा। आँख जहाँ एक बार बंद की, ये वर्तमान के सुख भी दुख बन जाएँगे। आँखें क्या खुली रखनी है कि जो मैं फल भोग रहा हूँ, जो मैं सुख भोग रहा हूँ, उससे भविष्य में क्या-क्या समस्याएँ आ सकती हैं, आज मुझे उनकी तैयारी करनी है। ठीक वैसे ही कि जब कोई व्यक्ति यात्रा पर निकलता है तो क्या वो यात्रा का सुख नहीं लेता, क्या वो यात्रा का आनंद नहीं लेता? वो लेता है, लेकिन एक बुद्धिमान व्यक्ति यात्रा का आनंद लेते हुए ये तैयारी करके चलता है कि यात्रा में क्या-क्या समस्याएँ आ सकती हैं, यात्रा में मुझे समस्या आ सकती है कि मैं जूते पहनकर जा रहा हूँ, चप्पल की भी तो आवश्यकता पड़ सकती है, चप्पल साथ में रख करके चलता है। कोई औषधि भी चाहिए जो मेरे प्रतिदिन में, मैं अगर बीपी का रोगी हूँ तो मुझे बीपी की दवाई चाहिए, मैं अगर शुगर का रोगी हूँ तो शुगर की औषधि चाहिए, मैं अगर पाँच दिन की यात्रा पर हूँ तो मैं बाहर के मेडिकल पर भरोसे के भरोसे न रहूँ, हो सकता है जहाँ घूमने जा रहा हूँ वहाँ इस तरह की चिकित्सकीय सुविधाएँ ना हो, साथ में लेकर के चलिए। तो वो साथ में लेकर के चलता है, जागरूक है, तो वो वर्तमान का सुख भोगते हुए भविष्य में आने वाले दुख की भी तैयारी कर लेता है आज ही। ऐसा तो नहीं है कि वो दुख होकर के चिंता मग्न होकर के बैठ गया हो, नहीं, वो बस जानता है कि ये दुख आएगा। बस ये जानना, ये आँखें खुली रखना ही यही सूत्र को समझाने का उद्देश्य है कि विवेकी व्यक्ति को आने वाला दुख आज दिखाई देता है, वो दुख झेल नहीं रहा है, वो दुख को केवल देख रहा है कि जो मैं सुख भोग रहा हूँ ना, उसके पीछे एक दुख है, उसकी तैयारी आज करनी है, वो परिणाम का दुख है। जो सुख आज मैं भोग रहा हूँ उससे मैं उस सुख को भोगने के चक्कर में या उस दुख को भोगते हुए उससे बचने के चक्कर में कोई ऐसे कर्म मुझसे हो सकते हैं जो मुझे फिर सुख दुख दे, ये पता है उसे। वो ये जानता है कि जो मैं सुख दुख भोग रहा हूँ उससे संस्कार भी तो बनेंगे, उसके लिए तैयारी करनी है, आज बैठ करके उस पर काम करना है मुझे, आज मुझे उससे बचने का प्रयास करना है कि संस्कार कैसे हटें, मैं सुख भोग भी लूँ, अर्थात मैं अपने जीवन को अनुकूल बना भी लूँ और जो संस्कार आएँगे उनको धीरे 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 हटाने की तैयारी भी करता रहूँ, क्योंकि संस्कार तो आएँगे, तो उनको हटाने की आज से तैयारी शुरू करूँ। बस इन आँखों को खुली रखने का नाम, जागरूक रखने का हो, जागरूक रहने का नाम, इसी को कहते हैं विवेकी। और वेद मंत्र में बड़ा सुंदर सा लिखा है इसके बारे में, यो जागारह तम मृचः कामयन्ते। वेद के विचार, वेद के मंत्र, वेद में आए हुए अमूल्य मोती केवल उसके लिए काम के होते हैं, यो जागारह जो जाग रहा होता है, केवल उसके लिए काम के होते हैं जो आँखें खुली रखता है, और जो यूँ ही उनींदा चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, बिना भविष्य में आने वाली समस्याओं की चिंता किए, चाहे वो राजा हो चाहे प्रजा हो, चाहे वो कोई नेता हो, चाहे वो सामान्य व्यापारी हो, और चाहे अपने जीवन को अध्यात्म में ले जाने वाला विवेकी ही क्यों ना हो, जो भी भविष्य की चिंता किए बिना, जो भी परिणाम सोचे बिना अपने जीवन में आगे बढ़ेगा, वो वर्तमान में भी दुखी रहेगा और भविष्य में भी दुखी रहेगा। इसलिए कह रहे हैं कि एवं इदम अनादि दुख स्रोतो विप्रसितम, विप्रसृतम, फैला हुआ है हमारे जीवन में, पता नहीं कब से ये दुख, और योगिनमेव प्रतिकूलात्मकत्वात् उद्वेजयति। केवल ये योगी को ही इस बात के लिए उद्वेजयति, उद्वेलित कर देता है, भीतर से उद्वेलित कर देता है कि आने वाला है रे दुख, केवल योगी को ये प्रतिकूलात्मक दुख उद्वेजित, उद्वेलित कर देता है भीतर से। भीतर से हिला देता है कि जो तुम खाली बैठे हो ना, निश्चिंत बैठे हो, निश्चिंत बैठने की आवश्यकता नहीं है। आज सुख भोग रहे हो, भविष्य में सुख हो इसकी गारंटी नहीं है। इसलिए वो आज फिर कर्म करना प्रारंभ करता है, आज कि ताकि भविष्य के दुखों से बचा जाए। केवल योगी को ही ये समस्याएँ आती हैं। इसीलिए आपने अधिकतर देखा होगा कि एक व्यापारी व्यक्ति करोड़ों अरबों रुपए कमा रहा है, फिर भी सुबह से शाम तक व्यस्त है। लोग सोचते हैं इसके पास सात पीढ़ियों तक का पैसा है। ये सोचा होगा आपने कभी, हम भी सोचते हैं सात पीढ़ी तक इसके बैठ करके खाएँगे आराम से, और ये फिर भी सुबह से शाम तक लगा पड़ा है। क्या ज़रूरी है भाई इसको काम करने की? अरे ज़रूरत है, आवश्यकता है। वो देख रहा है कि आज अगर मैंने काम करना बंद कर दिया तो क्षण भर नहीं लगेगा कि पूरे शेयर धड़ाम से नीचे आकर के गिरेंगे, और हो सकता है आज से पाँच दिन बाद मैं दिवालिया हो जाऊँ। आज से पाँच दिन बाद कोई कुछ नहीं कह सकता। अभी पिछले दिनों देखिए, अडानी जी के शेयर कहाँ से कहाँ आ गए, नीचे अरबों रुपए का नुकसान एक क्षण में हो गया, एक रात में, केवल एक रात में। अगले दिन का भोर, अगले दिन के सूर्य की किरणें एक बहुत बड़ा बुरा संदेश लेकर के आई, शेयर तो नीचे चले गए। और सोचिए वो नीचे इतने चले जाते कि रुकते ही ना, पाँच दिन लगते ज़्यादा से ज़्यादा अगर वो शेयर उसी गति से नीचे जाने शुरू होते रहते, चलते रहते, कि हो सकता है उन्हें अपनी प्रॉपर्टी बेचनी पड़ती सारी, हो सकता है दिवालिया हो जाते, हो सकता है कंगाल हो जाते, हो सकता है देश छोड़ करके भागना पड़ता। हालाँकि अडानी जी ऐसे हैं नहीं, उनके व्यक्तित्व में झलकता है कि वो ऐसा तो नहीं करेंगे कि देश छोड़कर भाग गए, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग भाग गए, सुब्रत रॉय जैसे लोग भाग गए, बहुत सारे लोग, नीरव मोदी जैसे लोग भाग गए, सब कुछ छोड़ छाड़ करके दिवालिया हो गए, तो पैसा नहीं चुकाया लेकिन सरकार, ऐसा भी हो सकता है। इसलिए वो व्यापारी व्यक्ति आज भी काम कर रहा है, उसको वो जानता है उसकी सात पीढ़ियाँ बैठ करके खा सकती हैं, इतना पैसा कमा चुका हूँ, लेकिन फिर भी आज भी परिश्रम कर रहा है। वो जानता है कि भविष्य में कुछ भी हो सकता है, वो नहीं रुकता। बुद्धिमान व्यक्ति सदैव भीतर से उद्वेलित रहेगा, सक्रिय रहेगा, वो जानता है भविष्य कुछ भी हो सकता है। तो कह रहे हैं कस्मात क्यों ऐसा क्यों होता है भाई उसके साथ में? तो कह रहे हैं अक्षी पात्र कल्पो ही विद्वान इति। योगी के जीवन की चर्चा कर रहे हैं हम, योगी साधक के जीवन को आधार बना करके इस बात को समझने का प्रयास कर रहे हैं कि एक विवेकी व्यक्ति अपने जीवन में आए सुखों में भी परिणाम में दुख क्यों देख लेता है? तो कह रहे हैं अक्षिपात्र कल्पो ही विद्वान थी, क्योंकि विद्वान व्यक्ति, बुद्धिमान व्यक्ति, विवेकी व्यक्ति अक्षिपात्र कल्प हो जाता है। ये अक्षिपात्र कल्प क्या होता है? ये कह रहे हैं कि जैसे हमारे बाकी शरीर में जो संवेदनशीलता होती है वो अपेक्षाकृत कम होती है, हमारे शरीर के किसी अंग पर यदि रेत का कण लग जाए हाथों पर तो हमें कोई समस्या नहीं होती। एक छोटा सा धागा, एक छोटा सा तंतु अगर हमारे पैरों पर लग जाए हमें समस्या नहीं होती, बल्कि अच्छा लगता है और अनुभव अच्छा होता है कि कोमल कोमल धागे अगर मेरे पैर से आए, लिपटें, कोमल कोमल धागे अगर मेरे हाथों पर लगे तो कितना अच्छा लगता है। हम तो कपड़े भी ऐसे खरीदते हैं सर्दियों में जिसके भीतर कोमल कोमल रुई हो, रेशे हो, कितना अच्छा लगता है। लेकिन अगर वही एक छोटा सा रेशा, सोचिए, छोटा सा रेशा आँख में पड़ जाए तो जीवन को दुख से भर देता है थोड़ी देर के लिए। जब तक वो निकल नहीं जाता ऐसा लगता है कि बस मर ही जाएँगे, मृत्यु जैसा दुख, असहनीय पीड़ा। आँख मसलते मसलते लाल कर लेते हैं उस छोटे से एक रेशे को निकालने के लिए। हमारी आँख जिस तरह से रिएक्ट करती है, अगर उसमें कोई रेशा चला जाए, अक्षिपात्र कल्प बस इसी को कहते हैं। जिस तरह से हमारे आँख रिएक्ट करती है उस छोटे से रेशे के पड़ जाने पर, जो रेशा बाकी शरीर को सुख दे रहा था, आँख उसे नहीं स्वीकार करती। आँख को नहीं चाहिए, आँख को अपनी यहाँ आसपास अपने अतिरिक्त और कुछ नहीं चाहिए। उसे एक भी अतिरिक्त चीज दुख देती है, कष्ट अनुभव होती है। विजातीय तत्व है साहब। मेरी आँखें बिल्कुल इतनी संवेदनशील हैं, इतनी संवेदनशील हैं कि आँखों पर जो स्वाभाविक चीजें बनी हुई हैं, पलकें हैं, उतना तक ठीक है। इसके अतिरिक्त अगर कोई भी कुछ भी अगर बाहर से आया, स्वीकार्य नहीं है वो बिल्कुल, तो वो छोटे से रेशे को भी महसूस कर लेती है आँख और उससे बचने का प्रयास करती है। ठीक वैसे ही विवेकी व्यक्ति हो जाता है। सामान्य दुनिया चल रही है, जी रही है, आँख बंद करके, दिन में ढेरों उसके पास ऐसी अवस्थाएँ आ रही हैं, ऐसे अवसर आ रहे हैं कि जहाँ वो व्यक्ति सोच करके दुखी हो सकता है कि भविष्य में क्या होगा। बस सुख भोगते चले जा रहा है बिना इस चिंता के कि भविष्य में वो सुख मुझे कष्ट पहुँचा देंगे। सुख भोगते चले जा रहा है बिना इस, इस चिंता के कि भविष्य में जो संस्कार इकट्ठे हो रहे हैं, आज जो इकट्ठे हो रहे हैं, उनका निवारण कैसे होगा। ठीक वैसे ही जैसे हम अपने घर में कूड़ा इकट्ठा करते चले जा रहे हैं बिना इस चिंता के कि इस कूड़े का निस्तारण कैसे होगा, उसकी भी तो आज ही सोचनी पड़ेगी ना। नहीं तो दिल्ली में शालीमार के आसपास जो ये दिल्ली और गाजियाबाद की बॉर्डर पर जो इतने बड़े बड़े ऊँचे पहाड़ के ढेर हैं कचरों के, वो अब एकदम से नहीं सुलटाए जाएँगे। अब सरकारें लगी हुई हैं उस पर, ये ढेर किसी तरह से, पहाड़ किसी तरह से कम किया जाए, नहीं हो रहा पहाड़ कम, वो ओ बड़ा सा पहाड़ बन गया है। क्यों? क्योंकि जिस समय वो कचरा हम पैदा करना शुरू किए थे, प्रारंभ ही किया था जब हमने कचरा तैयार करना प्लास्टिक, उसके बारे में सोचा नहीं था कि इसका निस्तारण कैसे होगा। अरे थोड़ा सा प्लास्टिक तो चल जाएगा। लेकिन विद्वान व्यक्ति अक्षिपात्र कल्प होता है। उस समय भी कोई तो ऐसा होगा जिसने तब भी कहा होगा कि ये जो प्लास्टिक तुम पैदा कर रहे हो ना, ये प्रकृति में रिसाइकिल नहीं होता है, प्रकृति इसको डाइल्यूट नहीं कर पाती और नहीं कर पाती है, इसका मतलब ये किसी ना किसी दिन बहुत बड़ा ढेर बनेगा। किसी ने तो समझाया होगा, अक्षी पात्र कल्प है वो। उसे थोड़ा सा भी इतना भी प्लास्टिक जिसको प्रकृति नहीं सहन, जिसको प्रकृति छोड़ दे रही है, मेरे काम का नहीं है, बाकी को प्रकृति पचा लेती है। आप सब्जियाँ छील करके डालते हैं, प्रकृति को दीजिए, प्लास्टिक में डाल के मत दीजिए, प्रकृति को दीजिए, वो अपने आप समा लेगी, अपने भीतर समेट लेगी उसको और रिसाइकिल करके दोबारा तुम्हें दे देगी। प्लास्टिक को प्रकृति छोड़ देती है, मेरे बस की बात नहीं। लेकिन क्या कोई ऐसा व्यक्ति हुआ होगा जिसने ऐसा अनुभव भी किया होगा? हाँ, बहुत होंगे, हो सकता है उनकी बात सुनी नहीं गई होगी। आज भी ऐसे बहुत लोग होंगे जो प्लास्टिक को बिल्कुल भी इधर उधर नहीं फेंकते, वो बिल्कुल अलग अलग कचरा करके ही देते हैं। तो ये जो अक्षी पात्र कल्प होता है वो हर विषय में हो सकता है। साधना के विषय में, साधना के विषय में भी व्यक्ति अपने कर्मों के बारे में बहुत गहराई से ये सोचता है कि परिणाम क्या होगा। एक व्यापारी व्यक्ति कल के बारे में सोच करके आज चलता है, क्योंकि वो अक्षी पात्र कल्प होता है। जैसे आँखें किसी भी छोटी सी चीज को बहुत बहुत गहराई से संवेदना अनुभव करती हैं, ठीक वैसे ही एक व्यापारी व्यक्ति भी अगर संवेदनशील हो जाए तो वो भविष्य में आने वाले दुखों को आज दूर कर सकता है, उसके लिए आज प्रयास कर सकता है। गृहस्थ भी हमारा ऐसे ही चलता है। गृहस्थ चल रहा है, बड़े आनंद में चल रहा है, लोग सोच ही नहीं रहे हैं। लेकिन एक अच्छा गृहस्थ, एक व्यवस्थित गृहस्थ वो होता है जो भविष्य में पता है कि बच्चे होंगे, बच्चों की शिक्षा पर पैसा खर्च करना पड़ेगा, उनके विवाह आदि पर पैसा खर्च करना होगा। विवाह आदि पर न भी करें, क्योंकि विवाह पर पैसा खर्च न खर्च करना, बहुत अधिक खर्च करना तो अपने आप में मूर्खता है। लेकिन फिर भी व्यक्ति को लगता है पढ़ाई पर तो करना पड़ेगा ना, इसको व्यवस्थित जीवन देना पड़ेगा ना, बीमारी होगी, हो सकता है रोग आए, उसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी। इसलिए वो विवाह होते ही केवल भोगों में लिप्त नहीं हो जाता कि आँख बंद की और भोगों में चला पड़ा है, दस साल हो गए कुछ नहीं कर रहा, बस आज खा रहा है और कमा रहा है। पैसा जितना इकट्ठा किया, जितनी सैलरी मिल रही है एक लाख रुपए महीने की, उससे, उसमें से बीस हजार रुपए अपने किराए के दे दिए, घर के बीस हजार रुपए से खाने पीने का काम चला लिया, और बाकी के बचे जो पैसे हैं उनसे अतिरिक्त चीजें खरीद ली, और जो थोड़े से पैसे बचे वो हर महीने की एक ट्रिप हो गई, बीस तीस हजार की एक ट्रिप घूमाए कहीं पर। तो सारा का सारा पैसा आज ही खर्च कर दिया, उसे चिंता ही नहीं है भविष्य की, अक्षी पात्र कल्प नहीं है। होते हैं ऐसे बहुत सारे लोग। तो हमें हर क्षेत्र में अक्षी पात्र कल्प होना है, चीजों को देखना है आँख खोल करके। विद्वान व्यक्ति ऐसा होता है। कैसा? तो कह रहे हैं यथा, अगली पंक्ति देखिएगा, यथा ऊर्णा तंतु अक्षी पात्रे न्यस्तः। अगर एक ऊन का रेशा, ऊन तो हम जानते हैं सर्दियों में जिसके कपड़े पहनते हैं, ऊन का रेशा, वैसे ऊन कहते हैं धागे को, जैसे एक धागे का तंतु, छोटा सा तंतु, अक्षी पात्रे हमारी आँख के पात्र में न्यस्त गिर जाए, स्पर्शेन दुखयति, केवल स्पर्श मात्र से दुख देता है। चुभता नहीं है हमारी आँखों को, केवल उसका स्पर्श ही हमें दुख देता है। स्पर्श भी नहीं चाहिए। न अन्येषु गात्रावयवेषु, शरीर के बाकी अवयवों में दुख नहीं देता। न माने नहीं, अन्येषु गात्र अवयवेषु, गात्र माने शरीर, और उस शरीर के अवयव यानी कि अंग, बाकी शरीर के अंगों में वो दुख नहीं पहुंचाता, केवल और केवल आँख में दुख देता है। तो जिस तरह से हमारी आँख बहुत सेंसिटिव होती है, उसी तरह से योगी विद्वान भी सेंसिटिव हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसे सब कुछ साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि आगे क्या होने वाला है। आजकल जो वैज्ञानिक हमारे होते हैं वो भी अक्षिपात्र कल्प होते हैं। वो एक छोटी सी मशीन बना रहे होते हैं, छोटा सा एक उपग्रह बना रहे होते हैं, सैटेलाइट बना रहे होते हैं, उन्हें पता होता है वो उनका एक छोटा सा डिसीजन क्या भविष्य में परिणाम डाल सकता है, उन्हें सब पता होता है। अक्षिपात्र कल्प होते हैं। कह रहे हैं एवं एतानी दुखानी अक्षिपात्र कल्पम योगिनम एव क्लिश्नन्ति। ये इस तरह के जो दुख हैं ये अक्षिपात्र कल्प योगी को ही दुख के रूप में अनुभव होते हैं, नहीं तरम प्रतिपत्तारम। बाकी दुनिया के लोग जो कि भोग भोग रहे हैं, प्रतिपत्तारम संसार को जान रहे हैं, बाकी सामान्य लोग जो संसार में जी रहे हैं, उसे भोग रहे हैं, उसे जान रहे हैं, बाकियों के लिए ये दुख नहीं, बाकी तो बस चल रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि दुख उनका, उनका उन्हें अनुभव नहीं होता, होता है, लेकिन वो इकट्ठा आता है एक साथ उनके साथ सामने, और जब इकट्ठा आता है तो उससे बचने का कोई उपाय उनके पास नहीं होता। योगी व्यक्ति के सामने आता ही नहीं है दुख। क्यों नहीं आता? वो पहले से तैयारी करके बैठा, तो ये अंतर होता है। चलिए, मैं समझता हूं प्रकरण आपको समझ में आया होगा, और आया होगा तो आप लोगों की बुद्धिमत्ता, आप लोगों का स्वाध्याय, बहुत बहुत धन्यवाद। चर्चा को यहीं विराम देता हूं। किन्हीं का कोई प्रश्न हो उसका स्वागत है।